स्वागत है आपका हमारे चैनल optometry with tarik में। आज हम बात कर रहे हैं Bifocal lenses, उनके अलग-अलग टाइप्स, उनके फ़ायदे और उनके नुकसान के बारे में। तो हम देखेंगे कि क्या होता है Bifocal lens, कौन-कौन से अलग टाइप के या अलग डिज़ाइन के बाईफोकल मार्केट में अवेलेबल हैं, या कौन-कौन से बनाए जाते हैं, उनकी क्या-क्या फ़ायदे हैं और उनके क्या-क्या नुकसान हैं। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें चैनल को ताकि आपको और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब हम बात करेंगे अलग-अलग टर्मिनोलॉजी या फिर अलग-अलग टर्म्स या फिर वर्ड्स जो यूज़ किए जाते हैं एक Bifocal lens को डिफाइन करने के लिए। तो इसमें अगर आप देखेंगे ये एक Bifocal lens का क्लासिक डायग्राम है। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहली चीज़ जिसे कहा जाता है एमआरपी या फिर मेजर रेफरेंस पॉइंट। इस पॉइंट से सारी रीडिंग्स ली जाती हैं इन टर्म्स ऑफ डिस्टेंस। मतलब अगर डिस्टेंस की बात करूँ तो कोई भी चीज़ को मेजर करने के लिए इस पॉइंट को मेजर किया जाता है। तो क्या होता है एमआरपी? तो एमआरपी जो अगर हम बोलते हैं तो ये वो पॉइंट है जहाँ पे आपका प्यूपिलरी सेंटर, जो आई का सेंटर है, वो मार्क करते हैं। तो अगर ये एमआरपी है तो ये क्रॉस क्या है? ये क्रॉस जनरली डिनोट करता है कि आपका ऑप्टिकल सेंटर जो है ये, अगर हमें किसी लेंस में प्रिज्म इंड्यूस करना है तो प्रिज्म के लिए आपका एमआरपी और आपका डिस्टेंस का सेंटर दोनों अलग-अलग होगा। पर अगर आपको प्रिज्म नहीं इंड्यूस करना है तो आपका एमआरपी और आपका डिस्टेंस का सेंटर दोनों मैच करेगा एक के ऊपर एक। तो यहाँ हम कंसिडर कर रहे हैं कि हमें प्रिज्म इंड्यूस करना है, तो एमआरपी से आपका डिस्टेंस का सेंटर जितना दूर होता है उसे कहा जाता है डिस्टेंस डिसेंट्रेशन, और उसी एमआरपी पॉइंट से आपका नियर सेगमेंट का जो सेंटर है वो जितना दूर होता है उसे कहा जाता है सेगमेंट इनसेट। सेगमेंट का मतलब होता है जो नियर का आपका पार्ट है उसे हम कहते हैं सेगमेंट। तो एमआरपी से जितना आपका दूर है वो आपका है इनसेट। सो टोटल इनसेट हम किसे कहेंगे? जो आपके डिस्टेंस के सेंटर पॉइंट से नियर के सेंटर पॉइंट तक का पूरा डिस्टेंस है, इसे हम कहते हैं टोटल इनसेट। मतलब आपके डिस्टेंस के सेंटर से नियर का सेंटर कितना अंदर की तरफ आया है। नेक्स्ट टर्म जो आपका आता है वो कहते हैं सेगमेंट ड्रॉप। सेगमेंट ड्रॉप का मतलब होता है कि डिस्टेंस के सेंट्रेशन से आपका जो सेगमेंट है वो कितना नीचे है। तो जो सेगमेंट का सबसे ऊपरी हिस्सा होता है उस हिस्से और आपके एमआरपी वाले लाइन या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन से जितना नीचे होगा इस एरिया को हम लोग बोलते हैं सेगमेंट ड्रॉप। ये सारे वैल्यू हम एमएम में कैलकुलेट करते हैं। अगला है आपका सेगमेंट डेप्थ। सेगमेंट डेप्थ का मतलब होता है आपका जो नियर का सेगमेंट है वो कितना गहरा है। तो सेगमेंट के टॉप से लेकर सेगमेंट के नीचे के हिस्से तक इसे कहा जाता है सेगमेंट डेप्थ, और एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक जो आपका सेगमेंट का विड्थ है उसे कहा जाता है सेगमेंट विड्थ।
अब सेगमेंट हाइट क्या होता है? सेगमेंट हाइट का मतलब होता है कि आपके चश्मे के लोअर रिम से ऊपरी रिम तक जो टोटल डिस्टेंस है, ऊपरी रिम मतलब आपका जो सेगमेंट का टॉप है वहाँ तक जितना आपका डिस्टेंस है उसे कहा जाता है सेगमेंट हाइट। तो ये सारे टर्मिनोलॉजीज जो है ये आपको जनरली देखने मिलेगा अगर आप प्रॉपर मार्किंग्स या फिर मेजरमेंट्स के बारे में बात करें जो आपके एक Bifocal lens में होते हैं। अब बात करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ Bifocal, कौन-कौन से अलग तरीके के Bifocal मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से पाए जाते हैं। यहाँ हम बात करेंगे सबसे पहले जो है इसे कहा जाता है fused bifocal. फ्यूज का मतलब होता है जहाँ दो अलग-अलग हिस्सों को साथ में फ्यूज किया जाए ताकि वो एक जैसे दिखने लगे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे ये एक डिस्टेंस का हिस्सा है जहाँ पे कट करके हमने एक नियर सेगमेंट को अंदर फ्यूज किया है या फिर जोड़ा है। दूसरा जो आपका है इसे हम लोग कहते हैं one piece bifocal. ये एक ही पीस ऑफ ग्लास के हिस्सा बनता है और यहाँ हम क्या करते हैं कि ऊपरी हिस्से पर एक अलग कर्वेचर जनरेट करते हैं जिससे कि आपको डिस्टेंस का पावर मिले, और नीचे के हिस्से पर ज़्यादा कर्वेचर करते हैं ताकि उससे आपको नियर का पावर मिल सके। पर ये करने की वजह से यहाँ पे एक ग्रूव या फिर लेज जैसा बन जाता है जिसके वजह से ये दोनों एक दूसरे से अलग दिखते हैं इस ग्रूव के हिसाब। तीसरा है जिसे हम लोग कहते हैं cemented bifocal. सीमेंटेड का मतलब होता है जब आप एक डिस्टेंस के पोर्शन या फिर डिस्टेंस के लेंस के ऊपर एक ऑप्टिकल सीमेंट जैसे कि ग्लू के इस्तेमाल से आप एक नियर सेगमेंट को जोड़ दो। अब फ्यूज्ड और सीमेंट में क्या डिफरेंस है? फ्यूज्ड में हमने उस लेंस के अंदर एक कट बनाकर उसमें चिपकाया था और सरफेस को एक कर दिया था, और यहाँ पे हमने एक अलग से बटन को चिपकाया है। तो यहाँ पे सीमेंटिंग यूज़ हुई है और यहाँ पे फ्यूजिंग यूज़ हुई है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनता है एक fused bifocal. पहले एक क्राउन ग्लास या फिर जो मटेरियल हम जनरली ग्लास के लिए यूज़ करते हैं, एक क्राउन ग्लास के ब्लैंक को लेकर उसमें एक डिप्रेशन कर्व या फिर एक कट बनाया जाता है जिसमें कि आपके फ्लिंट का, फ्लिंट जो है एक हायर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मटेरियल है जो ज़्यादा रेज को और कन्वर्ज करने में या फिर फोकस करने में मदद करता है। तो फ्लिंट के एक बटन को इस डिप्रेशन में एग्जैक्टली स्टिक किया जाएगा और उसके बाद इस चीज़ को हाई टेम्परेचर पे इसे गर्म किया जाता है ताकि ये जो ग्लास है ये एक दूसरे से प्रॉपरली स्टिक हो जाए। एक बार जुड़ जाने के बाद इसका जो फ्रंट का हिस्सा है इसे पॉलिश करके एक सिंगल सरफेस में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से हमें मिलता है एक फ्यूज्ड लेंस। अब इस लेंस में ये जो हिस्सा है ये क्राउन ग्लास का है जिसमें कि कम फोकस करने की एबिलिटी है जो आप डिस्टेंस के लिए यूज़ करोगे, और ये जो हिस्सा है ये आपको नियर के लिए देगा because इसमें ज़्यादा पावर होगा क्योंकि इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है। नेक्स्ट जो है हम जानते हैं कंपोजिट बटन। फ्यूज्ड में ही अलग-अलग टाइप ऑफ बटन यूज़ होते हैं जैसे कि फ्लैट टॉप या फिर रिबन स्टाइल। फ्लैट टॉप का मतलब होता है जिसमें कि ऊपरी हिस्सा स्ट्रेट कट किया हुआ रहता है, ना कि गोल जैसे हम लोगों ने पहले देखा।
तो वो बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि हमने जो कट किया था ग्रूव, वहाँ पे आधा सर्कल हम फ्लिंट का डालते हैं और आधा क्राउन का। और जब आप इस चीज़ को बहुत हाई टेम्परेचर पे गर्म करोगे तो ये क्राउन इसके साथ जुड़ जाएगा और फ्लिंट जो है वो अलग सा आपको सेगमेंट की तरह दिखने लगेगा। और एक होता है रिबन Bifocal, जहाँ आप ऊपर और नीचे की तरफ कट जो है क्राउन ग्लास के डालते हो और बीच में आपका जो सेगमेंट बनेगा आप उसका एक फ्लैट रिबन डालते हो। नेक्स्ट है one piece bifocal कैसे बनाया जाता है। one piece bifocal अगर मैं कहूँ, आज के टाइम पे हम जो कॉमनली इसे बुलाते हैं इसे कहा जाता है executive bifocal या फिर आपका फुल डायमेंशन Bifocal. ये जो है यहाँ पे आपके ऊपर की तरफ एक फ्लैटर ग्रूव या फिर कम पावर का ग्रूव दिया जाता है जो कि डिस्टेंस का पावर देगा, और नीचे की तरफ एक ज़्यादा स्टीप या फिर ज़्यादा कर्वेचर का एरिया बनाया जाता है जहाँ से आप रीड करोगे। इन बाइफोकल्स में लेंस बनने के बाद पीछे की तरफ नंबर दिया जाता है ताकि आपका नंबर यहाँ जनरेट किया जा सके। one piece bifocal के और दो एग्जाम्पल्स जो हैं, एक होता है आपका स्प्लिट Bifocal और एक होता है अल्टेक्स टाइप। स्प्लिट में आपको जो लेंस है वो पूरा 50-50% में डिवाइडेड मिलेगा और ultex में आपको नीचे की तरफ एक हाफ सेमी सर्कल मिलता है। नेक्स्ट आपका एग्जाम्पल है cemented bifocal. Cemented bifocal जब जैसे मैंने पहले बताया था कि ये जो लेंस है इसमें आपका डिस्टेंस का पोर्शन होता है और एक रीडिंग एरिया जो कि रीडिंग बटन है उसे आप एक ऑफ्थैल्मिक ग्लू या फिर आपका जो ऑप्टिकल ग्लू है आप उससे सीमेंट करते हो या फिर ऑप्टिकल सीमेंट भी कहा जाता है उसे। पहले कनाडा बाल्सम को यूज़ किया जाता था बट अब इपॉक्सी रेजिन को यूज़ किया जाता है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स प्लास्टिक से सिमिलर है। इन दोनों को स्टिक करने के बाद इन्हें सरफेस किया जाता है जिससे कि आपको एक cemented bifocal मिलता है। सारे प्लास्टिक बाइफोकल्स जो हैं वो आपको cemented bifocal मिलेंगे, हालांकि आपके जितने ग्लास बाइफोकल्स होते हैं वो आपके fused बाइफोकल्स होते हैं। अब बात करेंगे हम सेगमेंट टाइप और उनके कैरेक्टरिस्टिक, उनके फ़ायदों के बारे में या फिर उनके अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक के बारे में। सबसे पहला जो आपका अलग-अलग types हैं हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। पहले होता है राउंड सेगमेंट, जहाँ पे कि एक गोल सेगमेंट दिखाई देता है, इसे क्रिप्टॉक बाइफोकल्स भी कहा जाता है। दूसरा है Flat top bifocal या फिर स्ट्रेट टॉप Bifocal, जहाँ पे ऊपर की तरफ आपको एक स्ट्रेट एज मिलता है। तीसरा है आपका curve top bifocal, ये बहुत कम देखने के लिए मिलता है, कुछ ही कंपनीज में अवेलेबल है। तीसरा है पैनॉप्टिक, चौथा है panoptik bifocal, जहाँ पे आपके एजेस को और कर्व्ड कर दिया गया है। उसके बाद आता है रिबन शेप Bifocal, जिसमें कि बी सेगमेंट जो कि पतला और आर सेगमेंट जो कि थोड़ा मोटा रिबन होता है।
पहले बात करते हैं हम Flat top bifocal के बारे में, या फिर जिसे कहा जाता है डी Bifocal या फिर straight top bifocal. Straight top bifocal जो है ये बहुत कॉमनली यूज़ किए जाते हैं। इसे डी स्टाइल Bifocal भी कहा जाता है या फिर स्ट्रेट टॉप। इसमें जो सेगमेंट विड्थ है, जो आपके विड्थ ऑफ सेगमेंट है, वो अलग अलग साइज में अवेलेबल है, जो कि है 22 mm, 25 mm, 28 mm, 35 mm, 40 mm और 45 mm। इसमें जो ऑप्टिकल सेंटर है इस सेगमेंट का, वो ऊपर की लाइन से 5 mm नीचे पाया जाता है। और जैसे कि आपका प्रिज्मेटिक इफेक्ट है, प्रिज्मेटिक इफेक्ट का मतलब होता है कि जब भी आप सेंटर से जितना दूर जाओगे उतना ज़्यादा आपको प्रिज्मेटिक इफेक्ट मिलेगा। तो नियर सेगमेंट में जितना आपका टॉप पोर्शन से, ऊपर के पोर्शन से नज़दीक आपका ऑप्टिकल सेंटर होगा, उतना कम आपको prismatic jump या फिर जंप इफेक्ट कम देखने के लिए मिलेगा। तो Bifocal का एक एडवांटेज यही है कि आपका जंप इफेक्ट जो है वो बहुत कम होता है। Curve top bifocal, curve top bifocal हम किसे कहते हैं? जहां आपका जो Bifocal है उसका ऊपरी हिस्सा जो है वो थोड़ा कर्व्ड होता है, सिमिलर आपके डी Bifocal से, बट यहाँ आपको कर्व्ड देखने मिलेगा। जो सेगमेंट अवेलेबिलिटी है यहाँ पे वो मिलती है आपको 22, 25, 28 और 40 mm में। ऑप्टिकल सेंटर जो है यहाँ पे आपके ऊपरी हिस्से से 4.5 mm नीचे पाया जाता है, जो कि आपका कुछ यहाँ पे होता है। panoptik bifocal जो है, पैनऑप्टिक आपका सिमिलर जो हम लोगों ने कर्व्ड Bifocal देखा वैसा ही है, खाली ऊपर की तरफ इसको एक डोम शेप दिया जाता है। इसे पी स्टाइल Bifocal भी कहा जाता है। इसके जो सेगमेंट टाइप्स हैं वो आपको 24 और 28 mm में मिलते हैं। ऑप्टिकल सेंटर साढ़े चार एम एम ऊपर से नीचे की तरफ पाया जाता है। Ribbon bifocal, ribbon bifocal में आपको स्ट्रेट कटआउट्स मिलते हैं। इसमें दो टाइप होता है, एक होता है बी टाइप और एक होता है आर टाइप। बी टाइप जो है उसमें आपका जो सेगमेंट है वो 22 और 25 mm वाइड और 9 mm डीप। सो टोटल जो आपका इसमें डेप्थ है वो 9 mm मिलता है और आपका विड्थ जो है 22 और 25 में अवेलेबल है। ऑप्टिकल सेंटर जो है ऊपर से 5 mm नीचे की तरफ, मतलब ठीक इसके बीच में आपको मिलेगा। आर सेगमेंट जो है आपको 22 और 25 के विड्थ में मिलता है और इसका डेप्थ जो है आपको टोटल 14 टू 18 mm तक मिलता है। यहाँ पे एक गलती है जो हम लोगों ने 9 mm देखा है यहाँ पे। ऑप्टिकल सेंटर जो है यहाँ पे वो 7 mm below the top segment. So total आपको 14 mm का डेप्थ मिलता है यहाँ पे, जो कि ऊपर से 7 mm नीचे पाया जाता है। अब बात करते हैं हम फ्रैंकलिन Bifocal के बारे में। <clears throat> फ्रैंकलिन Bifocal जो है ये एक one piece bifocal का ही टाइप है। यहाँ पे आपको एग्जीक्यूटिव या ई लाइन Bifocal या फुल सेगमेंट Bifocal के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। सेगमेंट विड्थ जो है वो फुल लेंस डाया के जितना ही होता है। सो अगर आपने एक 60 mm का लेंस लिया है तो आपको जो विड्थ है सेगमेंट विड्थ तो 60 mm ही मिलेगा।
ऑप्टिकल सेंटर जो है लाइन पे ही मिला जाता है, जो आपका बाइफर्केशन लाइन है, जैसे कि डिस्टेंस और नियर के बीच में जो आपको लाइन दिख रही है उनके पास ही आपको आपका ऑप्टिकल सेंटर मिलेगा। सो, जैसे मैंने बोला था कि जितना आपका ऑप्टिकल सेंटर उस लाइन के पास आएगा उतना कम आपको जंप इफेक्ट मिलता है। तो इस लेंस में आपको जंप इफेक्ट सबसे कम मिलता है। अब बात करते हैं राउंड टॉप Bifocal के बारे में, जो कि सबसे कॉमन है। इसे क्रिप्टॉक Bifocal भी कहा जाता है। सो, यहाँ पे राउंड टॉप में डिपेंडिंग आपका साइज कितना है, अलग अलग उसमें टाइप्स हैं। तो ए स्टाइल जो Bifocal है इसमें आपको बड़े आपके डिज़ाइंस मिलते हैं, जो कि आपका नियर सेगमेंट ज़्यादा बड़ा होता है। आर टाइप में आपको 40 mm का विड्थ मिलता है सेगमेंट विड्थ, और ब्लेंडेड होते हैं ये। आपके अवेलेबल सेगमेंट्स जो क्रिप्टॉप में है वो है 22, 24, 25, 38 और 40 mm। 38 और 40 mm आपके ए एंड आर स्टाइल होते हैं। ऑप्टिकल सेंटर जो है वो सेगमेंट के बीच में पाया जाता है। तो अगर मैंने 22 mm का सेगमेंट लिया है तो मेरा ऑप्टिकल सेंटर 11 mm होगा उसके नीचे, और अगर मैंने 24 लिया है तो 12, 38 लिया है तो 14 और 40 लिया है तो 20। तो जितना ज़्यादा मेरा बड़ा सेगमेंट होगा उतना ज़्यादा मुझे जंप इफेक्ट मिलेगा। अब बात करते हैं कुछ खूबियों के बारे में जो हमें Bifocal के बारे में जानना चाहिए या फिर जो जो एडवांटेज हमें Bifocal देता है। सो, पहली बात तो है कि हमें दो दो पेयर चश्मे अलग अलग कैरी करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर मुझे डिस्टेंस का और नियर दोनों का नंबर है तो मुझे दो अलग अलग चश्मे कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, दोनों एक ही में काम हो जाएगा। तो अगर मेरे पास डिस्टेंस और नियर दोनों का पावर है तो मुझे एक ही चश्मे में दोनों का पावर बन सकता है। दूसरा जो है फुल क्लियर विजन, जो कि मुझे डिस्टेंस में और रीडिंग जोन में इजीली मिलेगा, जो कि प्रोग्रेसिव एडिशन में कभी कभार नहीं मिलता है। प्रोग्रेसिव एडिशन लेंसेज में क्या होता है कि आपके साइड में अनवांटेड रीजन होते हैं जहाँ पे आपको एस्टिग्मेटिज्म दिखता है, जिसकी वजह से पेशेंट बहुत बार आपको कहता है कि मुझे क्लियर नहीं दिखता है जब मैं साइड में देखता हूँ या फिर मैं कार के मिरर में देखता हूँ। तो यहाँ पे क्या है, because आपका जो डिस्टेंस और नियर का रीजन है वो कम्प्लीटली अलग अलग है एक दूसरे से, सो यहाँ पे कोई भी डिस्टॉर्शन या फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। नेक्स्ट आपका है कि Bifocal जो है कॉस्मेटिकली बहुत अच्छा तो नहीं होता है, बट जो सी सेगमेंट है, सी टाइप के जो सेगमेंट है वो बहुत कम दिखते हैं, अनईजीली एक्सेप्टेबल है। नेक्स्ट है आपका अलग अलग एडिशन, प्रिज्म या फिर सिलेंडर आप रीडिंग सेगमेंट में दे सकते हो। जैसे कि हमने देखा कि हमारे पास सीमेंटिंग Bifocal है, हमारे पास fused bifocal है। सीमेंटिंग Bifocal में अगर मुझे एक आई में अलग ऐड या फिर अलग सिलेंडर चाहिए तो मैं वो भी कर सकता हूँ। अब बात करते हैं नुकसान के बारे में कि Bifocal के क्या क्या नुकसान है या फिर क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं। पहला, जो आपका लाइन है सेगमेंट का वो इजीली दिखता है, तो कॉस्मेटिकली अनअपीलिंग है, मतलब पेशेंट कभी कभार कहता है कि मुझे वो लाइन नहीं दिखना चाहिए, सो ये एक प्रॉब्लम होता है। दूसरा है आपका लिमिटेड फील्ड ऑफ व्यू।
अगर आपने सेगमेंट बहुत छोटा लिया है, जैसे मैंने बोला जितना छोटा आप सेगमेंट लोगे उतना कम जंप इफेक्ट होगा, पर अगर आपने उस चीज़ के मद्देनज़र इस सेगमेंट छोटा लिया है तो पेशेंट को रीडिंग का एरिया भी छोटा मिलेगा। नेक्स्ट है रीडिंग पोर्शन बहुत नीचे की तरफ होता है, तो Bifocal में जैसा हम बनाते हैं तो उसमें रीडिंग एरिया नीचे की तरफ होता है। तो प्रॉब्लम ये है अगर पेशेंट को कंप्यूटर देखना है तो उसे सर बहुत ऊंचा करके देखना पड़ता है। दूसरा है आपका इंटरमीडिएट विजन। तो इंटरमीडिएट विजन जो हम लोग बोलते हैं ये वो विजन है जनरली जो आपको एक से सवा मीटर के आसपास देखना होता है। तो आपको अगर 80 सेंटीमीटर से एक सवा मीटर के बीच में काम करना है तो ये आपको ना नियर सेगमेंट से दिखेगा ना डिस्टेंस सेगमेंट से, क्योंकि ये पॉइंट आता है उस फोकल लेंथ में जहाँ पे आपके लिए प्रॉपर पावर नहीं है। आपका जो रीडिंग एरिया है वो आपको 40 से 60 सेंटीमीटर तक का विजन देगा और आपका जो डिस्टेंस वाला है वो आपको डिस्टेंस से लेके एक मीटर तक देता है। तो इंटरमीडिएट का जो पोर्शन है वो देखने में आपको Bifocal उतना मददगार नहीं साबित होगा। एंड आखिरकार जंप इफेक्ट। जंप इफेक्ट का मतलब होता है कि अगर मैं इस इमेज में देखूं तो यहाँ पे अगर मैं डिस्टेंस से नियर तक देख रहा हूँ तो मुझे कंटिन्यूस एक इमेज दिख रहा है, पर अगर मैंने Bifocal पहना है तो जिस पॉइंट पे मेरा वो सेगमेंट आएगा वहाँ पे सडनली मुझे वो इमेज ब्रेक होता हुआ दिखेगा, जिसे कहते हैं जंप इमेज। ठीक है, जंप इफेक्ट कहा जाता है। तो अगर आप इस येलो साइन बोर्ड को देखेंगे तो ये कंटिन्यूस देखने पे एक सिंगल स्क्वायर दिखता है, पर अगर मैंने Bifocal से देखा तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि एक इमेज में से दूसरा वाला image jump होके बाहर निकल रहा है। तो ये जंप इफेक्ट जो है ये हमें बहुत ही प्रॉब्लम देता है। एंड आखिरकार वेट एंड थिकनेस, जो आपके executive bifocal होते हैं या फिर आपके फुल सेगमेंट Bifocal या फिर हम कहें जिसे line bifocal, E line bifocal, इन लेंसेज में वेट बहुत ज़्यादा होता है। इसमें आपको जंप इफेक्ट तो नहीं मिलता, आपका फील्ड ऑफ व्यू भी बहुत ज़्यादा होता है, पर इसमें ये सब advantages के चलते इसका वेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसके वजह से पेशेंट को प्रॉब्लम होता है। थैंक यू इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको जल्द ही मिल जाए। Thank you and good bye.